प्रिय विद्यार्थी, आज के इस क्लास में आप सभी का स्वागत है और हम लोग इस क्लास में अमरेंथेसी, लिलिएसी और MUSACEAE इन तीन फैमिलियों के डायग्नोस्टिक कैरेक्टर्स पर विचार करेंगे। तो सबसे पहले अमरेंथेसी को हम लोग लेते हैं और अमरेंथेसी में इससे इस फैमिली से परिचय कराने के लिए आप लोग को कुछ प्लांट्स के चित्र यहाँ पर लगाए गए हैं जो आप देख रहे हैं और संभवतः आप इन्हें जानते भी हों, निश्चय ही जानते हैं, आ, पर मैं एक एक करके इसके बारे में बता रहा हूँ। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण जो प्लांट है, जो कि आपके प्रैक्टिकल के लिए भी महत्वपूर्ण है, एक वीड है और आप पहले से जानते हैं, एक इशारे की ज़रूरत है सिर्फ, वह है चिड़चिड़ा। वह है चिड़चिड़ा। ये पतले पतले कांटे जैसा ये जो लगा हुआ है रेशीम में, या और कुछ नहीं है, या उसका फ्लावर है। तो चिड़चिड़ा को अपमार्गा के नाम से भी जाना जाता है और यह बड़ी महत्वपूर्ण सांस्कृतिक प्लांट है। नवग्रह वाटिका में इसका एक स्थान होता है चिड़चिड़ा का, और इसके बड़ी मेडिसिनल वैल्यूज भी हैं। और दांत के दर्द में यदि इसकी डंडी तोड़ के उसका दातुन किया जाए तो तत्काल लाभ प्राप्त होता है। तो ये है चिड़चिड़ा, ठीक है, या अपमार्गा। तो इसका बोटेनिकल नेम है एकाइरेंथस एस्पेरा और यह अमरेंथेसी कुल का सदस्य है। अब देखिए, एक और बाएं साइड में जो शीर्ष पर है, ये चिड़चिड़ा अपने कॉलेज में बहुत होता है, ये वीड है, हर जगह होता है। बाहर के जो नाला है वो वहाँ पर भी चारों ओर इसको लगा देखिएगा। वह है चौलाई का साग, अमरेंथस विरिडिस, अमरेंथस स्पाइनोसस, अमरेंथस ब्लाइटम। तो ये अपने यहाँ जो साग बनता है, हरा रंग का आता है, चौलाई का साग बोला जाता है। तो यह भी आप लोग जानते हैं, यह भी एक महत्वपूर्ण प्लांट है और यह भी आ, होता है, पर यह वैसा वीड नहीं है, यह कल्टीवेटेड है। तो जहाँ हैंड पाइप वगैरह है वहाँ दो चार ये ग्रो किया हुआ प्लांट मिल सकता है, पर वैसे नहीं मिलेगा। लेकिन चिड़चिड़ा जो है एकाइरेंथस एस्पेरा, ये तो चारों ओर भरा आपको मिल जाएगा।
तो चौलाई को अमरेंथस विरिडिस या अमरेंथस स्पाइनोसस कहेंगे। एक जंगली चौलाई होता है जिसमें थोड़ा कांटा जैसा भी होता है, तो उसको कहा जाता है अमरेंथस स्पाइनोसस। देखिए स्पाइन शब्द से स्पाइनोसस स्पीसीज हुआ है। अच्छा, इसका उपयोग है, साग बनता है वो तो पता ही है, एक्जिमा, कोलियक एंड गोनोरिया नाम के ये जो रोग हैं इनमें यह दवा का काम करता है, लाभकारी होता है। और वेजिटेबल भी है हम लोग के लिए और फॉडर भी है। आ, इसके बाद आपको एक ये सफ़ेद हेड की तरह ये जो दिखाई दे रहा है, यह है गोम्फ्रीना ग्लोबोसा। यह भी वीड है और यह भी अपने कॉलेज में बहुत आसानी से मिलेगा। सफ़ेद रंग का फ्लावर देख रहे हैं, कभी ज़मीन पर देखते हुए गौर से आप चलें तो घास के बीच यह भी उगा रहता है, वैसे ही छोटा ही होता है, बहुत बड़ा नहीं होता है। गोम्फ्रीना ग्लोबोसा। और ये देखिए, ये है कॉक्सकॉम्ब, एग्लेनो, चलिए ठीक है, ये एक कॉक्सकॉम्ब है, अभी अंदर नाम लिखा हुआ है, वहाँ देखा जाएगा तो और स्पष्ट होगा। तो अच्छा, ये ऊपर वाला जो प्लांट है, यह, यह भी लगा हुआ है बोटेनिकल गार्डन के बाउंड्री पर, जहाँ हैंड पाइप से आगे बढ़ते हैं तो इस तरह लाल रंग का फ्लावर जैसा कंबाइंड फ्लावर इस प्रकार से मुर्गे के कलगी के समान होता है। इसको कहते हैं सेलोटिया क्रिस्टेटा। अच्छा, अब जो है एक और इसका परिचित सदस्य है जिसको हम और आप खूब बढ़िया से जानते हैं, और वह है रामदाना। रामदाना छोटा-छोटा दाना आता है, रामदाने का लड्डू मिलता है और व्रत में उसका इस्तेमाल किया जाता है और बड़ा न्यूट्रिशियस होता है, प्रोटीनेशियस होता है। तो इसका नाम है, यह है कॉर्डेटस, अमरेंथस कॉर्डेटस। यहाँ पर चित्र उसका नहीं है। अमरेंथस कॉर्डेटस, रामदाना। अमरेंथस ट्राइकलर, इस नाम से लाल साग आता है। तो जब चौलाई का साग होता है तो उसी तरह का लगभग एक लाल साग के नाम से जाना जाता है, लाल साग आता है, लाल साग ही उसको बोला जाता है, चौलाई ही है, लाल रंग वाला होता है, तो उसको कहते हैं अमरेंथस ट्राइकलर।
और उसके बाद एकाइरेंथस एस्पेरा पता ही है, लटजीरा भी कहते हैं। चिड़चिड़ा का दूसरा नाम क्या है? लटजीरा, अपमार्गा, लटजीरा या चिड़चिड़ा। अच्छा, अब देखिए ये जो चिड़चिड़ा है, ये एकाइरेंथस एस्पेरा को चिड़चिड़ा भी कहा जाता है। अच्छा, अब देखिए ज़रा एक बार मैं नाम लेके देख रहा हूँ। अब हम लोग जान गए कि यह चौलाई के साग का परिवार है और यह चिड़चिड़ा के का परिवार है। ये दोनों इसके बहुत महत्वपूर्ण प्लांट हैं। और रामदाना जो है इसी से मिलता है, अमरेंथस काउडेटस से। तो जो नाम यहाँ दिया गया है चौलाई के लिए अमरेंथस ब्लिटम और अमरेंथस स्पाइनोसस। अमरेंथस काउडेटस रामदाना है, अमरेंथस ट्राइकलर लाल साग लाल साग है, एकाइरेंथस एस्पेरा लटजीरा है या चिड़चिड़ा इसको कहते हैं। यह piles, colic, boils, snake and scorpion bite में भी काम आता है चिड़चिड़ा। एल्टर एल्टर एल्टर्नथेरा एमो एमोइना एक प्लांट यह भी है। और एक एरवा स्पीसीज है जो कि पेरेनियल हर्ब है और लॉन के किनारे किनारे लगाया जाता है। और सेलोसिया क्रिस्टाटा कॉक्स कॉम्ब कहा जाता है या मोर शिखा कहा जाता है। आप लोग देखिए एक नाम जानते होंगे मोर पंखी, ठीक है, मोर पंखी सब जानता होगा, पर वह जिम्नोस्पर्म का प्लांट है। और यहाँ पर मोर शिखा इसे कहा जाता है, कॉक्सकॉम्ब मुर्गे की कलगी या मोर शिखा, और इसका नाम है बोटेनिकल सेलोसिया क्रिस्टेटा। और तब एक और प्लांट यहाँ लिखा हुआ है गोम्फेरिना ग्लोबोसा, ओर्नामेंटल प्लांट है। तो ठीक है, अब हम लोग इससे परिचित हो गए कि यह चौलाई के साग वाला परिवार है, रामदाना का परिवार है और चिचिड़ा चिड़चिड़ा का परिवार है, अमरेंथेसी। आइए अब देखें इसका क्लासिफिकेशन। यह फैनेरोगेम्स में आता है ऑब्वियसली, डाइकॉट में, और मोनोक्लेमाइडी या ए पिटैली कह के जो तीसरा कॉलम है, पॉलीपिटैली, गैमोपिटैली, ए पिटैली, तो ए पिटैली का ही दूसरा नाम मोनोक्लेमाइडी भी है और इसको इनकम्प्लीटे भी कहते हैं।
एपिटैली माने पेटल नहीं है, तो वो चारों वर्ल नहीं हुए तो इनकम्प्लीट हुआ ना, तो इसलिए इसका नाम इनकम्प्लीटे भी कह दिया जाता है। पर आप कहेंगे मोनोक्लेमाइडे, एपिटैले कह सकते हैं या मोनोक्लेमाइडे, सीरीज इसका ये होगा। अच्छा, डाइकाट, मोनोकाट और डाइकाट में पॉलीपिटैली, गैमोपिटैली और मोनोक्लेमाइडी। और मोनोक्लेमाइडी के अंदर कर्व इम्ब्रिये नाम का सीरीज इसका होगा और फैमिली है अमरेंथेसी और आर्डर इनका है चीनोपोडियल्स। चीनोपोडियसी और अमरेंथेसी दो फैमिली वहाँ पर महत्वपूर्ण है, पर हम लोग को जो सिलेबस के हिसाब से पढ़ना है वो अमरेंथेसी है। अब देखिए यहाँ इंगलर प्रांटल का भी क्लासिफिकेशन दिया गया है। फैनरोगेम्स, डाइकोटिलेडोने, आर्किक्लेमाइडे, सेंट्रोस्पर्मे और अमरेंथेसी। और हचिनसन का भी दिया हुआ है एंजियोस्पर्मे, डाइकोटिलेडोने, लिग्नोसे, चीनोपोडियल्स और अमरेंथेसी। इन दोनों से नहीं मतलब है, बेंथम एंड हुकर का मालूम रहना चाहिए। अब देखिए इसके diagnostic features, leaves are alternate और opposite, stipules absent, flowers very small, microscopic study होगा, उसके बिना नहीं इसके फ्लावर का स्टडी होगा। डिसेक्टिंग माइक्रोस्कोप कहा जाता है टैक्सोनॉमी में छोटे फूल को का अध्ययन करने के लिए। Flowers very small, regular and in spike like structure, surrounded by dry often spiny bracts. तो ये इसकी विशेषताएं हैं। Sepals five, free, dry, membranous, five stamen opposite to sepals. पांच स्टेमेन्स जो रहेंगे उनका पोजीशन कहाँ रहेगा, तो अपोजिट टू सेपल्स। अब देखिए यहाँ पेटल का कोई जिक्र नहीं किया गया है, वह यहाँ नहीं होगा। टेपल्स आप कहें सिंगल लेयर में यह होता है, पेरियंथ कह सकते हैं, यूनिट टेपल हो गया क्योंकि यह सिंगल लेयर में पाया जाता है। और वैसे इसके क्लास के नाम से हम जानते हैं कि ये ए पिटैली का यदि सदस्य है का मतलब पेटल नहीं है। स्टेमेन्स इसमें फाइव होंगे, अपोजिट टू सेपल्स होंगे। और स्टेमेन के जो फिलामेंट हैं, स्टेमेन में क्या होता है, फिलामेंट, कनेक्टिव और एंथर। तो जो फिलामेंट है यह united into a short tube at the basal area, base के स्थान पर यह शॉर्ट ट्यूब में फ्यूज होके बनाए रहते हैं। फ्रूट्स इसमें ड्राई होगा, ओपन होगा विथ ए लिड। इसमें दो से तीन कार्पेल हो सकते हैं। सिन कार्पस होगा, सामान्य तौर से तीन कार्पेल। सिन कार्पस सुपीरियर, ओवेरी इसका सुपीरियर होगा। यूनिलॉकुलर होगा, कार्पेल कैसा होगा? यूनिलॉकुलर होगा। और इसमें एक ही ओव्यूल पाए जाएंगे, एक से अधिक भी किसी किसी में पाए जाएंगे, लेकिन नॉर्मल फीचर है कि सिंगल और कंपाइलोट्रॉपस ओव्यूल पाया जाएगा। और ओव्यूल का स्थान कहाँ रहेगा कार्पेल में? तो वो बैसल ओव्यूल रहेगा। कुछ जगह पे पेंडुलस भी होता है। तो ये इसके डायग्नोस्टिक कैरेक्टर हुए हैं। अब ये देखिए एक फ्लावर का इसमें स्ट्रक्चर आपको दिखाया गया इसके डिफरेंट पार्ट का। देखिए गाइनोसियम में ओवेरी है, स्टाइल है, स्टिग्मा है, और लटजीरा जो बोला जाता है या चिड़चिड़ा, इसका ये एक प्लांट है, फ्लावरिंग ट्विग। वो कांटे जैसा जो दिख रहा है वही इसका फ्लावर है। और इसके फ्लावर का एक एलएस भी यहाँ पर दिखाया गया है और ऊपर में इसका फ्लोरल डायग्राम है। ये देखिए ब्रैक्ट भी है, ब्रैक्टियोल भी है। और सदस्य कितने हैं? पांच हैं, पेंटामेरस। और स्टेमन भी इसमें पांच हैं। और देखिए single ovule, single campylotropous ovule बीच में इसमें है। और ये ऊपर में बना है मदर एक्सिस और इधर के साइड में ब्रैक्टियोल। तो ये है फैमिली अमरेंथेसी। अब रिलेटिवली ये कम इम्पोर्टेंट फैमिली है। आ, अब यहाँ से हम लोग का मोनोकाट का दो फैमिली पढ़ना है, आ, ये जनरल वाले में, और जहाँ पर डिटेल पढ़ना था उसमें तो पामी और पोएसी आया थी ही था और वो हम लोग पढ़ भी चुके हैं। तो अब देखिए हम लोग बात करेंगे मुजेसी का। यह बनाना फैमिली के नाम से भी जाना जाता है। और पहले मुजेसी एक बड़ा परिवार था जिसमें छः जनेरा होते थे, मूसा, इंसेटे, रेविनाला, स्टरलिटजिया, ओर्किडोनाटा और हेलिकोनिया, ये इतने जनेरा होते थे। लेकिन आगे चल के अब कुछ नया नया डीएनए बेस्ड क्लासिफिकेशन भी आया है, विशेष तौर से एपीजी क्लासिफिकेशन कहते हैं। तो यहाँ पर मूजा, मूसा और इंसेटे सिर्फ इन्हीं दो को रखा गया है मुजेसी में, और रेविनेला, स्टेरेलिटजिया, ऑर्किडोन्था एंड हेलिकोनिया को सेपरेट किया गया है। पर देखिए आपको सिलेबस में बेंथम एंड हुकर का क्लासिफिकेशन पढ़ना है, बीएससी की स्टैंडर्ड में हैं हम लोग, तो हम लोग इन छहों को मानेंगे कि मुजेसी का ही सदस्य है, क्योंकि बेंथम एंड हुकर के हिसाब से ये सब मुजेसी में है। अब देखिए, इसमें यदि पहचान की बात है, स्कूल से यदि परिचय कराना है तो अब मूसा पैराडाइसिका और मूसा चाइनेंसिस, एक छोटा येलो रंग वाला जो केला होता है, चाइनीज केला कहते हैं, और एक बड़ा वाला केला होता है जिस सिंगापुरी केला भी जिसे कहते हैं, या जो और सामान्य केला आप देख लें, छोटा वाला जो ना हो, तो वो हो जाएगा मूसा पैराडाइसिका। तो मूसा पैराडाइसिका और चीनिया केला मूसा चाइनेंसिस। तो बनाना से बेहतरीन और कुछ इसका परिचय के लिए है नहीं। अब देखिए, ओर्नामेंटल प्लांट हेलिकोनिया, उसके नीचे रेविनेला, और बाएं तरफ ये ऊपर में मूसा वेलुटिना, उसके नीचे येलो फ्लावर वाला इंसेटे, और ये देखिए दाहिने साइड में सबसे नीचे वाला जो फूल है यह है स्टेरिलिटिजिया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने देखा कि इसमें आपको मूसा पैराडाइसिका ही जानना है और बाकी ओर्नामेंटल प्लांट है, और बीच में एक इन्फ्लोरोसेंस जानबूझ के यहाँ पर रख दिया गया है। और जो लाल रंग का ये ब्रैक्ट देख रहे हैं इसको स्पैथ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्पैथ। रेड कलर्ड ब्रैक्ट है ये, और इसी के एक्सिस में फ्लावर्स पाए जाते हैं। स्पैथ विथ फ्लावर्स कह के इसे अलग करके भी आपको दिखाया गया है। ये रेड कलर वाला ब्रैक्ट ही स्पैथ है, और ये जो येलो कलर के ढेर सारे ये फूल लगे हैं या फ्लावर है। अब यह बनाना में इन एक स्पेडिक्स इसका इन्फ्लोरेसेंस है, तो एक एक स्पैथ खुलते जाएगा और फ्लावर सामने आते रहेंगे। अब देखिए यह यूनी सेक्सुअल भी रहेगा, इसके फ्लावर बाइसेक्सुअल भी रहेंगे, और इसके फ्लावर पिस्टिलेट, स्टेमिनेट और बाइसेक्सुअल फ्लावर होंगे, तीनों तरह के। और इसी स्पेडिक्स के अंदर तीनों पाए जाएंगे, ये भी ध्यान दीजिए। तो जो बीच के रो रहेंगे स्पैथ के, उसमें पाए जाएंगे बाइसेक्सुअल फ्लावर, जिसको आधार बना के हम लोग आगे चलेंगे। और इसी स्पैथ में जो शीर्ष पर स्पैथ खुलता है उसके अंदर जो फ्लावर रहते हैं वो होते हैं स्टेमिनेट फ्लावर, और जो नीचे में रहता है वो होता है पिस्टिलेट फ्लावर। ठीक है, तो यह है फैमिली मुजेसी बनाना फैमिली।
इसका इन्फ्लोरेसेंस स्पैडिक्स और इसके लाल रंग के ब्रैक्ट्स स्पैथ और इसका तना जो तना होता नहीं है, यह यह स्यूडो स्टेम होता है। जो बनाना का प्लांट है इसमें जो तना देखते हैं यह तना तना नहीं है, यह स्यूडो स्टेम के नाम से जाना जाता है। यह देखिए ये सब विशेषता है इसकी। और यह तना लीफ बेस से बनता है, बड़ी बड़ी लीफ होते हैं पैरेलल विनेशन, और ये लीफ का जो बेस है नीचे राइजोमेटस पार्ट रहता है, कंद उसका होता है बनाना का, उससे निकला रहता है लीफ, और लीफ सीथ जो है वह स्टेम का निर्माण करता है। चूँकि वह ट्रू स्टेम नहीं है इसलिए उसे कहते हैं स्यूडो स्टेम। तो याद रहे, मुजेसी बनाना फैमिली मोनोकाट से spadix inflorescence, pseudo stem, unisexual, pistillate, staminate and bisexual, all the three type of flowers are known. In the middle rows there is bisexual flower, at the top is, uh, staminate and at the base is pistillate flower. Okay, अब देखिए इसका वर्गीकरण बेंथम एंड हुकर का, kingdom Plantae, class monocotyledon, sub class Zingiberoideae, series Epigynae, order Zingiberales और फैमिली मुजेसी। ये मुजेसी के डायग्नोस्टिक फीचर्स देखिए। पेरेनियल जेंट हर्ब्स, देखिए यदि यह ट्री नहीं है तो क्या है, यह हर्ब है भाई, हर्ब। पर कैसा हर्ब है, giant herb with pseudo stem formed by the leaf sheath. यही पहले पॉइंट में आया इसका महत्वपूर्ण character. Leaves are large with thick midrib. Midrib देखिए इसका बहुत मोटा होता है, आ, हमारे ख्याल से इतना मोटा मिडरिब और कहीं देखे हैं? एक कोलोकेसिया के प्लांट में संभवतः होता है, कोलोकेसिया में भी थोड़ा मोटा होगा, इतना मोटा और कहीं नहीं होगा। Leaves are large with thick midrib and parallel venation. इसमें विनेशन कैसा पाया जाता है लीफ में? Parallel. Flowers are zygomorphic, unisexual, ये तीनों तरह के यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल और दोनों तरह के पाए जाएंगे। अब यूनिसेक्सुअल में स्टेमिनेट और पिस्टिलेट, और ये सब इसी एक स्पैडिक्स इन्फ्लोरेसेंस में पाए जाएंगे। जैसा कि मैं आपको अभी बताया कि मिडिल में बाइसेक्सुअल फ्लावर, नीचे और ऊपर यूनिसेक्सुअल। इन्फ्लोरेसेंस का प्रकार है स्पैडिक्स, यह भी यूनिक है और कहीं नहीं स्पैडिक्स। स्पैडिक्स मतलब MUSACEAE। Covered by spathe, red coloured जो स्पैथ होता है वो भी इसकी विशेषता है। कोरोला बाइलिप्ट, इसके फ्लावर में कोरोला कैसे होंगे? बाइलिप्ट होंगे। ओवेरी ट्राइकार्पेलरी इंफीरियर, और जो फ्रूट इसका है वह है इलोंगेटेड बेरी। अब देखिए फ्लोरल फार्मूला में अब चूंकि तीनों तरह के फ्लावर होते ही हैं तो उन तीनों का फ्लोरल फार्मूला यहाँ पर आपके सामने रखा गया है। जब मेल फ्लावर है तो ब्रैक्ट, ई ब्रैक्टियोलेट, ब्रैक्टी, ब्रैक्टियोलेट भी होता है, वो भी उसमें पाए जाते हैं। माने कई जगह पाए जाएंगे, कई जगह नहीं पाए जाएंगे। किसका फ्लावर आप वर्णन कर रहे हैं उस पर निर्भर करेगा। तो चलिए, जब इसमें लिखा है ई ब्रैक्टियोलेट तो ई ब्रैक्टियोलेट मान लिया जाए। परसेंट का निशान है मतलब जाइगोमार्फिक, और पेरियन थ्री प्लस टू हैं मतलब पांच सेपल्स हैं या टेपल्स कहिए। और ये पांच कैसे हैं तो बाई लिप्ड हैं, तो अपर लिप में थ्री सदस्य और लोअर लिप में टू सदस्य, तो इसलिए यहाँ पर थ्री प्लस टू कहा गया है। और ब्रैकेट में देने का मतलब क्या है, यह गैमो कंडीशन है, आपस में फ्यूज है, ऊपर का हिस्सा लोब्ड है और उसी लोब से दो लिप बनते हैं, एक अपर लिप में तीन और लोअर लिप में दो। Androecium six stamen, three plus three और गाइनोसियम जीरो, क्योंकि यह मेल फ्लावर है। फीमेल फ्लावर सब कुछ उसी तरह, पर यहाँ पर गाइनोसियम थ्री मतलब थ्री कार्पेल्स, ट्राई कार्पेलरी ब्रैकेट में है मतलब सिन कार्पस, और ऊपर में एक डंडी गाइनोसियम के लगा है, इसका मतलब ओवेरी इंफीरियर। और इसी प्रकार से फिर देखिए बाइसेक्सुअल फ्लावर में, फीमेल फ्लावर में एंड्रोसियम नहीं होगा, जीरो, और बाइसेक्सुअल फ्लावर में एंड्रोसियम और गाइनोसियम दोनों रहेगा।
चलिए अब ये देखिए बनाना फैमिली के विभिन्न पार्ट है, उसे एक बार हम लोग फिर देख लें और इसका फ्लोरल डायग्राम भी देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर ओवेरी ट्राइकार्पेलरी है, प्रत्येक लॉक्यूल में सिंगल ओव्यूल है, यूनिलॉकुलर है, कार्पेल तीन है। एक में गाइनोसियम का को अलग से दिखाया गया, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवेरी। यहाँ स्पैडिक्स है, फिर स्पैथ में फ्लावर लगे हुए हैं, फ्लोरल फार्मूला दिया हुआ है, एक बाइसेक्सुअल फ्लावर कैसे रहेगा वो दिखाया गया है, और टेपल से बना हुआ थ्री बाई टू का जो बाईलिप्ड कंडीशन है वह दिखाया गया है, आउटर टेपल और इनर टेपल कह के। और फ्लोरल डायग्राम में कोई और संरचना हम लोग को मिल रही है क्या? तो देखिए ब्रैक्ट्स तो है यहाँ पर, ब्रैक्टियोल नहीं है मूसा में। और स्टेमन में देखिए यहाँ पर पांच हैं और छठे का एक क्रॉस लगा हुआ है, इसका मतलब स्टेमिनोड है, रिड्यूस्ड स्टेमन जब रहेगा तो स्टेमिनोड को ऐसे क्रॉस से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये है इसका फ्लोरल डायग्राम। अब आइए हम लोग के सामने तीसरा फैमिली आज का, जिसका डायग्नोस्टिक हम लोग को जानना है। Fairly large family comprising about 15 genera and 550 species. Members of this family are widely distributed over most part of the world. अब इसमें फ्लावर में क्या महत्वपूर्ण है, तो सबसे पहले तो इसका परिचय लिलिएसी का कराया जाए तो onion, एलियम सीपा, प्याज जो हम लोग के घर में सब्जियों में डाला जाता है, तो ये दाहिने साइड में शीर्ष पर जो है यह onion है, एलियम सिपा। तो ये इसका महत्वपूर्ण एक प्लांट है जो आप हम सब जानते हैं, onion फैमिली ये समझ लीजिए, लेकिन इसे कहते हैं लिलियम फैमिली। अभी बताएंगे इसका कारण क्या है।
अब इसमें जो महत्वपूर्ण एक और प्लांट है स्माइलेक्स, इसके अंदर लिलियसी में ही आता है स्माइलेक्स। अब यह आप बताएँगे कि स्माइलेक्स के पत्ती में विनेशन कैसा होता है। यह क्वेश्चन नंबर एक आप लोग का यहाँ स्थापित मैं कर दिया। लिलियसी में इसका स्माइलेक्स जो पाया जाता है उसका, उसके पत्ती का, स्माइलेक्स के पत्ती का विनेशन कैसा होता है, यह आपको सोच के बताना रहेगा। यह मोनोकाट फैमिली लिलिएसी का सदस्य है स्माइलेक्स। अब देखिए ये लिलियम, लिलियम चला गया और ऊपर बड़ा होने पे, चलिए छोटे ठीक है। हाँ, ये लिलियम बहुत ब्यूटीफुल फ्लावर होता है और इसका कंद बनता है और एक कंद से जुड़े हुए आठ दस कंद निकलेंगे। गमलों में भी लोग लगाते हैं और जुलाई और अगस्त के महीना में या गर्मी के महीना में जब कोई फ्लावर नहीं रहेंगे, जब सब सूखते रहेंगे जून जुलाई, उस समय आप देखिएगा कि लिलियम फ्लावरिंग शुरू होगा। और आपके कॉलेज में कितना है, अनंत अनंत। आपके बोटेनिकल गार्डन की बाउंड्री लिलियम से बनाई गई है, ठीक है ना। जैसे हेज प्लांट कोई लगाया जाता है, आप लोग की मदद से हमने उसे लिलियम से ही उसकी बाउंड्री बना दिया है, क्योंकि यह कंद से प्रोपिगेट हो जाता है और कॉलेज में और जगहों पे लगा हुआ है कंद, तो सैकड़ों कंद हमने पा लिया तो उसी को लगा के अपना वहाँ पर बना भी लिया। और फ्लावरिंग भी इसमें बहुत बढ़िया भड़कीला फ्लावर, ऊपर में सफ़ेद रंग का है। लार्ज सोवी फ्लावर किसी तरह गुड़हल के साइज से कम नहीं होगा, उससे ज़्यादा ही रहेगा, कम नहीं रहेगा। इतना बड़ा इसके फ्लावर होते हैं और दस बीस पाँच फ्लावर नहीं निकलते हैं, बस दो फ्लावर निकलेंगे, दो से ज़्यादा चार निकलेंगे और दोनों सब टेंडेड रहेंगे। तो ये हुआ लिलियम। और उसके बाद ट्यूलिप के नाम से फेमस है, सैकड़ों वैरायटी क्रॉस हाइब्रिड्स ट्यूलिप के नाम से ब्यूटीफुल फ्लावर देखिए, जैसे लग रहा है गुलाब बंद है ट्यूलिप।
और, और अनेक प्लांट इसके हैं जो कि ओर्नामेंटल हैं और फ्लावरिंग में अपना नाम इन लोगों ने कमाया है। अब ये देखिए, यह भी एक लिलियम का फ्लावर है नीचे में, इसको कहते हैं, ये लिली प्लांट है, लिली। और एम्ब्रियोलॉजी में आप एक प्लांट का अध्ययन करते हैं, आपको पता है इसकी एम्ब्रियो की विशेषता, विशिष्टता है, वह है फ्रिटिलारिया, फ्रिटिलारिया मेलेग्रिस। और एक महत्वपूर्ण प्लांट देखिए, आप जानते हैं सेल डिवीजन जब होता है तो स्पिंडल फाइबर क्रोमोजोम को के सेंट्रोमियर पर बाउंड होके और उसे दोनों दो पोल की ओर लेके जाते हैं। पर कोल्चिकम ऑटोमनेल फ्लावर तो है ही इसका ब्यूटीफुल, ये देखिए ये बीच में कोल्चिकम ऑटोमनेल फ्लावर तो ब्यूटीफुल है ही, ऑर्नामेंट है ही, लेकिन वंडरफुल काम इसका किससे होता है? तो इसके जड़ से, कोल्चिकम ऑटोमनेल के रूट से कोल्चिसिन नाम का एक केमिकल प्राप्त होता है, अल्केलॉइड। और इस कोल्चिसिन की विशिष्टता क्या है कि यह स्पिंडल फाइबर का बनना रोक देता है। इसलिए क्रोमोजोम डुप्लीकेशन के बाद, इन डुप्लीकेशन होने के बाद दो पोल पर नहीं जा पाते हैं, ठीक है, क्योंकि स्पिंडल फाइबर है नहीं। वैसी स्थिति में यह पॉलीप्लॉइडी या डिप्लॉइडी से टेट्राप्लॉइडी करने के काम में आता है। एन का स्तर ठीक डबल कर देता है। यदि टू एन प्लांट पर आप अर्ली स्टेज में कोल्चिसिन का छिड़काव कर दें तो क्या होगा, फोर एन हो जाएगा, ठीक है। तो यह पॉलीप्लॉइड बनाने के काम में आता है इसके जड़ से प्राप्त कोल्चिसिन। अब देखिए यहाँ पर एक फ्लावर ब्यूटीफुल देख रहे हैं आप, कार्डियोक्राइनम जैंटियम। और एक ऊपर में देखिए सफ़ेद रंग का ट्राई फ्लावर, कैलोकोर्टस यूरिकार्पस। तो इस प्रकार से हम लोग को यह अवश्य जानना चाहिए कि यह लिलियम का परिवार है या ट्यूलिप का परिवार है।
और कोल्चिकम का परिवार है, कोल्चिसिन इससे प्राप्त होता है। और onion को तो भूलने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो तो सब जानता है एलियम सेपा। ये देखिए onion ऊपर में, तो ठीक है। अब यह हम लोग से पूर्व परिचित हो गया, लिलियम का परिवार, ट्यूलिप का परिवार और onion का परिवार, कोल्चिकम ऑटोमनेल का परिवार। आइए इसका वर्गीकरण देखा जाए। किंगडम प्लेनेटी, क्लास मोनोक्ले मोनोकॉटिलेडन्स, मोनोकॉटिलेडेनी, सीरीज कोरोनेरी, ऑर्डर लिलियल्स और फैमिली लिलिएसी। स्कूल का डायग्नोस्टिक फीचर पेरेनियल हर्ब होगा, ऑफन विथ बल्बस स्टेम और rhizome, radical leaf, perianth showy, stamen six, ovary superior, ये इसका डायग्नोस्टिक फीचर है। और general character most showy monocot flower. अब देखिए मोस्ट सोवी लार्ज और इसके ब्यूटीफुल फ्लावर ट्यूलिप और लिलियम के सैकड़ों सैकड़ों हाइब्रिड वेराइटी हर कलर का, with flowers with parts in three trimerous, तीन तीन के गुणक में रहेंगे, belongs to the lily family और one of its allies. Lilies have three sepals and three petals. अब देखिए भाई ये मोनोकाट का है पक्का, पेरियंथ इसमें पाया जाएगा। पेरियंथ के यूनिट को टेपल कहेंगे, सिक्स टेपल्स होंगे, दो रो में पाए जाएँगे, तीन तीन के दो वर्ल में पाए जाएँगे। बाहर वाला हरा होगा, अंदर वाला कलर्ड होगा। तो यह as good as sepal and petal है, इसी वजह से यहाँ लिखा हुआ है। पर पूरी स्टोरी में बता दिया कि मोनोकाट है, पेरियंथ होगा, इस, इसके यूनिट को टेपल्स कहेंगे, छः संख्या होगा, दो रो में, दो घेरे में पाए जाएँगे, बाहरी घेरा हरा होगा सेपलवाइड सेपल की तरह, और अंदर वाला घेरे का तीन जो है वो पेटलवाइड होगा, beautifully coloured, which are identical in size and colour. There are six stamen, but some species lack anther on some of the stamens. The ovary is positioned superior and consists of three united carpels.
मैंने tricarpellary syncarpous, three united carpels का मतलब क्या हुआ? Tricarpellary syncarpous. As indicated by the same number of stigma, stigma भी थ्री रहेंगे। Partition walls are present forming an unequal number of chambers. The ovary matures as the capsule और a berry with three to numerous seeds. Onion को दो और काम में इस्तेमाल आता है, एक इसका जड़ है और दूसरा इसका फ्लोरल बड है। किस काम में आता है? तो मा इसके क्रोमोजोम बड़े-बड़े कम संख्या में होते हैं और मेटाफेज में क्रोमोजोम बहुत अच्छा दिखता है, इसलिए साइटोलॉजी के प्रैक्टिकल में onion के रूट टिप का को लेकर अध्ययन किया जाता है और इसके फ्लोरल बड के द्वारा मियोसिस सेल डिवीजन का अध्ययन किया जाता है, इसलिए भी यह महत्वपूर्ण है और प्रयोगशाला में इसका इस्तेमाल आप करेंगे। Allium cepa, LS of flower, anther stigma, style ovary और pedicel, gynoecium, stigma, style ovary. देखिए ट्राइकार्पेलरी का मार्क ओवेरी पे बना हुआ है और सेक्शन काटने पर ओवेरी और ओव्यूल का पोजीशन देख लीजिए। और floral formula bracteate, ebracteolate, actinomorphic, complete, bisexual, perianth three plus three, gymo tepalous, यहाँ पर सिपैलस नहीं, क्या चीज, गैमो टिपैलस। अब देखिए फ्लोरल फार्मूला पे अपने जगह पे आ गए हैं, सेपल पेटल यहाँ नहीं बोल रहे हैं, यहाँ पर पेरियंथ कह रहे हैं। और तब थ्री प्लस थ्री दो रो में टेपल और ब्रैकेट में है, इसका मतलब यूनाइटेड, और androecium three plus three six, दो रो में रहेंगे। फ्लोरल डायग्राम में भी ये भी ये चीज़ देखते चलिए। Gynoecium tricarpellary syncarpous superior ovary, ठीक है। एस्टिवेशन कोई पूछे, तो चूंकि तीन तीन के दो रो में हैं और उन्हीं का आपस में एस्टिवेशन देखा जाता है, तो वैसी स्थिति में आप देखेंगे तो तीन के एकदम अलग घेरा और दूसरे तीन का अलग घेरा, और दोनों काफ़ी दूर दूर, ठीक है, किसी किनारा किसी पे चढ़ा ऐसा न समझ में आए। और यहाँ पर एक और विशिष्ट चीज़ है, ईपीपिटैलस कंडीशन शो किया जा रहा है। देखिए स्टेमन जो है एलियम सिपा में, ये इसका फिलामेंट जुड़ा हुआ है कहाँ से, टेपल से। ये फिर आप लोग देख लीजिए onion को, inflorescence bract peduncle cylindrical fleshy leaf bulbous stem. और onion का ये जो गांठ है ये है क्या चीज़, Underground modification of stem for storage purpose, क्या नाम है इसका बताएं। यह है आपका सवाल नंबर दो। और फ्लावर को दिखाया गया है। तो ठीक है दोस्तों, ये हुआ आज का क्लास हम लोग का। और इसके सवाल जो है वो आपको थोड़ा वक्त से पहले कल ही ये पढ़ाना होगा, तो मैं वहाँ पर लिख के भेज दूँगा। आप शाम तक इसको देखने के बाद ये वीडियो, फिर उसके बाद उसका जवाब भेजिएगा। स्माइलेक्स का विनेशन, ठीक है ना। और दूसरा एक सवाल कोल्चिसिन से भी रहेगा, कोल्चिकम ऑटोमनेल के रूट का क्या काम होता है। और दूसरा ये बल्ब जो है, गांठ जो है onion का, ये है क्या। ठीक है, थैंक यू वेरी मच. आप लोग लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। कितने लोग अभी तक सब्सक्राइब ही नहीं करे हैं। 25 से 30 बच्चे तो क्लास में अपीयर ही नहीं हो रहे हैं। घर से आपको अपीयर होना है। आपको करना क्या है, अभी नहीं तो परीक्षा के समय खोल के आप इसको गाने की तरह सुनिएगा। तो आप लोग क्लास में अपीयर होइए। जो लोग नहीं हो रहे हैं ये अच्छी बात नहीं है, उन्हें भी अपीयर होना चाहिए। आप लोग का अटेंडेंस वगैरह, प्रोग्रेस रिपोर्ट, सारी चीज़ें बन रही है, मूल्यांकन होगा। आज आपका मासिक टेस्ट, मंथली टेस्ट भी हुआ। तो अपने दोस्तों से जो लोग मेरी बात सुन रहे हैं वो कहें कि वो लोग भी क्लास ज्वाइन करें, ये अच्छी बात नहीं है। घर पे बैठे फ़ोन से आप लोग को क्लास से जुड़ना है, फिर क्या परेशानी है भाई। और हमारे क्लास में तो नेट वाली भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है, आपका सारा प्रॉब्लम मैं अपने सिर पर ले लेता हूँ, हैं, अपलोड कर चुका रहता हूँ तब फिर आपको <laughs> मिलता है। तो कितनी आज़ादी है, जब चाहे तब दबाओ और सुनना शुरू। तो ठीक है भाई, सब लोग पार्टिसिपेट करिए क्लास में, अटेंडेंस भेजा करिए, हैं। और कमेंट बॉक्स में अपने जो सवाल हों वह सवाल कमेंट बॉक्स में आप लोग डालिए। हमसे भी कुछ पूछना चाहते हैं तो वो चीज़ आप कमेंट बॉक्स में डालिए यूट्यूब चैनल के। कमेंट बॉक्स आप लोग पर आप लोग को काम करने नहीं आता है, हैं। और एक बात, आप लोग ये ध्यान दीजिए, जो बच्चे लेट ज्वाइन किए हैं यदि वो ये वीडियो खोज लेते हैं तब तो ठीक है, अन्यथा एक ही बार जितने टॉपिक पढ़ाए गए हैं उन सबके लिंक मैं डाल देता हूँ व्हाट्सएप पे। अब आप लोग जैसा हिंट आप लोग करेंगे उसके हिसाब से काम किया जाएगा। वैसे खोजना बहुत आसान है, नाम से भी आप खोज सकते हैं कभी भी, और आप टॉपिक का नाम दे देंगे तो उसमें भी आ जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, आज का class over. Thank you very much.